नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Mitra education hub. दोस्तों, आज हम आपके लिए राजस्थान के इतिहास का नया practice set लेकर आए हैं, जो कि आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारे सभी वीडियोज़ के नोटिफिकेशंस आपको मिल सके। दोस्तों, यदि आपने हमारी PREVIOUS वीडियो नहीं देखी तो प्लीज़ प्लेलिस्ट पर जाकर आप हमारी PREVIOUS वीडियो देख सकते हो। तो आइए दोस्तों, अब हम स्टार्ट करते हैं आज का हमारा सेशन। Question number first, Rajput राजाओं ने मुगलों के साथ सहयोग की नीति अपनाई थी। तो कौन से सन के बाद राजपूत राजाओं ने मुगलों के साथ सहयोग की नीति अपनाई थी? तो इसमें ऑप्शन ए है 1631 ईस्वी के बाद, ऑप्शन बी है पंद्रह ईस्वी के बाद, ऑप्शन नंबर सी है 1614 ईस्वी के बाद, ऑप्शन डी है 1636 ईस्वी के बाद। तो दोस्तों, राजपूत राजाओं ने मुगलों के साथ जो सहयोग की नीति अपनाई थी वो अपनाई थी सन पंद्रह ईस्वी के बाद। कब अपनाई थी? पंद्रह ईस्वी के बाद राजपूत राजाओं ने मुगलों के साथ सहयोग की नीति अपनाई थी। तो दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B. Next question, question number second, Marwar के इतिहास का विस्मृत नायक था। मारवाड़ के इतिहास का विस्मृत नायक कौन था? तो दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, Rao Chandrasen Marwar के इतिहास का विस्मृत नायक था। क्योंकि राव चंद्रसेन जो है वो मारवाड़ का प्रताप था, क्योंकि राव चंद्रसेन ने प्रताप महाराणा प्रताप के साथ महाराणा प्रताप के समान अकबर की अधीनता स्वीकार नहीं की थी आजीवन तक। ठीक है, तो इसलिए इसको मारवाड़ का प्रताप के नाम से भी जाना जाता है। और जो राव चंद्रसेन है इसकी कई उपाधि है, जैसे इसको मारवाड़ का प्रताप, प्रताप का अग्रगामी, ठीक है, और मारवाड़ का भूला बिसरा राजा इत्यादि इसकी उपाधि है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C. Next question, question number three, Haldi Ghati का युद्ध लड़ा गया था। तो दोस्तों, हल्दी घाटी का युद्ध लड़ा गया था ऑप्शन बी 18 जून 1576। 18 जून 1576 को अकबर और महाराणा प्रताप के बीच में हल्दी घाटी का युद्ध लड़ा गया था। तो दोस्तों, इस युद्ध में अकबर की साइड से जो सेनापति आए थे वो आए थे मानसिंह और आसफ खां, और, और जो महाराणा प्रताप की साइड से जो सेनापति आए थे वो थे कृष्णदास चुंडावत सलूम्बर का, रामशाह तोमर, पूंजा भील जो कि भीलों का नेता था, ये इत्यादि इसकी साइड से आए थे महाराणा प्रताप के साइड से। तो दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B. Next question, question number four, Rana Pratap की मृत्यु हुई थी। राणा प्रताप की मृत्यु कहाँ पर हुई थी? तो दोस्तों, इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, चावंड में। राणा प्रताप की मृत्यु हुई थी चावंड, जो कि उदयपुर में है, वहाँ पर इसकी मृत्यु हुई थी। और चावंड ने, चावंड को महाराणा प्रताप ने अपनी राजधानी बनाया था। ठीक है, और राणा प्रताप जो है, महाराणा प्रताप की जो छतरी है वो बांडोली में स्थित है। इनकी आठ खंभों की छतरी है बांडोली के अंदर। तो दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A.
Next question, question number five, Jodhpur राज की स्थापना राव जोधा द्वारा कब की गई थी? तो दोस्तों जोधपुर राज की स्थापना की गई थी ऑप्शन नंबर बी चौदह सौ उनसठ में। चौदह सौ उनसठ में राव जोधा ने जोधपुर की स्थापना की थी और जोधपुर के अंदर मेहरानगढ़ किले का निर्माण करवाया था। तो दोस्तों मेहरानगढ़ किले की जो नींव है वो करणी माता ने रखी थी, ठीक है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B. Next question, question number six, Bikaner राज्य की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो दो, दोस्तों बीकानेर राज्य की स्थापना की गई थी जो जोधपुर का राजा था राव जोधा का बेटा था बीका, उसके द्वारा जोधपुर राज्य की स्थापना की गई थी सन चौदह सौ अट्ठासी ईस्वी के अंदर। तो इसका right answer option number D. Next question, question number seven, मुगलों के साथ समर्पण एवं सहयोग की नीति का पालन करने वाला प्रथम राज्य है। तो दोस्तों मुगलों के साथ समर्पण और सहयोग की नीति करने वाला राज्य है कौन सा? आमेर। आमेर राज्य ने, आमेर राज्य के राजा ने मुगलों के साथ समर्पण और सहयोग की नीति अपनाई थी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D. Next question, question number eight, पंद्रह सौ सत्ताईस ईस्वी में खानवा का युद्ध किनके मध्य लड़ा गया था? दोस्तों पंद्रह सौ सत्ताईस में खानवा का युद्ध लड़ा गया था, सांगा और बाबर के बीच में लड़ा गया था, जिसमें सांगा को हार का हार के सामना करना पड़ा और यहाँ पे बाबर यहाँ पे विजयी हो गया। और उस समय बाबर ने गाजी की उपाधि धारण की थी। किसकी उपाधि धारण की थी? गाजी की उपाधि धारण की थी बाबर ने। तो इसका right answer option number A. Next question, question number nine, Ajmer नगर की स्थापना करने वाला चौहान शासक था। तो दोस्तों अजमेर नगर की स्थापना की थी चौहान शासक अजय राज ने की थी, ठीक है। अजय राज ने 1113 ईस्वी में अजमेर की स्थापना की थी और अजमेर के अंदर किले का निर्माण करवाया था। तो इसका right answer option number B. और जो ये अजय राज है इसने अपनी पत्नी सोमलेखा के नाम से वहाँ पे सिक्के चलाए थे। तो इसका right answer option number B. Next question, question number ten, ग्यारह सौ इक्यानवे में तराइन के प्रथम युद्ध में मोहम्मद गोरी को किस, किसने पराजित किया था? तो दोस्तों तराइन के प्रथम युद्ध में मोहम्मद गोरी को पृथ्वीराज तृतीय ने पराजित किया था। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इसका राइट आंसर हो जाएगा। Next question, question number eleven, Hindu पद की उपाधि से सुशोभित किया गया है। तो दोस्तों हिंदू पद की उपाधि से सुशोभित किया गया राणा सांगा को, option number C. Rana Sanga की उपाधि है हिंदू पद और एक और इसकी उपाधि है कौन सी? सैनिकों का भग्नावशेष। ये उपाधि इसलिए दी थी क्योंकि ये बहुत ज़्यादा मतलब जो सैन, ये जो सैनिकों का भग्नावेश है जो इसको उपाधि है, क्योंकि इसका जो शरीर है उसमें अस्सी घाव हो चुके थे इसके युद्ध में, काहनवा के युद्ध में, इसलिए इसको इस उपाधि से सुशोभित किया गया था। तो इसका right answer option number C. Next question, question number twelve, Kanad Dev प्रबंध रचना है। तो दोस्तों कानड़ देव प्रबंध रचना किसकी है? पदम नाम की, पद्मनाभ की इसकी ये रचना है। तो इसका right answer option number A. Next question, question number, question number thirteen, Alauddin Khilji ने चित्तौड़ पर विजय प्राप्त की थी। तो दोस्तों अलाउद्दीन खिलजी ने चित्तौड़ पर विजय प्राप्त की थी 1303 ईस्वी के अंदर। कब की थी? 1303 में। इस समय रावल रतन सिंह ने, रावल रतन सिंह के नेतृत्व में केसरिया किया गया था और रानी पद्मिनी के नेतृत्व में यहाँ पे जौहर किया गया था। ठीक है, तो 1303 में चित्तौड़ का पहला साका हुआ था। इस टाइम अलाउद्दीन खिलजी ने चित्तौड़ पर अपना पूर्णतः अधिकार कर लिया था। ठीक है, तो इसका right answer option number B. Next question, question number fourteen, Padmavat रचना है। तो दोस्तों पद्मावत रचना है मलिक मोहम्मद जायसी की, मलिक मोहम्मद जायसी की रचना है पद्मावत। और ये जो पुस्तक है पद्मावत, ये अवधी भाषा में लिखी हुई है। ठीक है, और जो कर्नल जेम्स टोड जो इतिहासकार है और मुनोत नैन्सी, वो तो इस पद्मावत वाली कहानी को स्वीकार करते हैं, बट जो ये सूर्यमल मिश्रण है ये इसको स्वीकार नहीं करता है इसमें। तो पद्मावत रचना किसकी है? मलिक मोहम्मद जायसी, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। Next question, question number fifteen, Alauddin Khilji ने रणथंभौर पर विजय प्राप्त की थी। तो दोस्तों अलाउद्दीन खिलजी ने रणथंभौर पर विजय प्राप्त की थी 1301 ईस्वी के अंदर। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 16, किस नगर का प्राचीन नाम अहिछत्रपुर था? तो दोस्तों नागौर का प्राचीन नाम अहिछत्रपुर था। नागौर को प्राचीन काल में अहिछत्रपुर के नाम से जाना जाता था। तो इसका right answer option number A. Next question, question number 17, Prithviraj Raso रचना है। तो दोस्तों पृथ्वीराज रासो रचना है चंद बरदाई की। चंद बरदाई ने अपनी पुस्तक पृथ्वीराज रासो में अग्निकुंड का सिद्धांत दिया था। किसका सिद्धांत दिया था? अग्निकुंड से। और इन्होंने बताया कि अग्निकुंड के सिद्धांत से यहाँ पे चार जातियों की उत्पत्ति होती है। ठीक है, तो इसका right answer option number C. Next question, question number 18, Govind प्रथम ने चौहानों की नई शाखा की स्थापना की। तो दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर ए है Jalore, option B Hadoti, option C Ranthambore, option D Sirohi. तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी रणथंभौर। तो गोविंद प्रथम ने रणथंभौर की, की नई शाखा की स्थापना की थी। रणथम गोविंद प्रथम जो था वो, वो पृथ्वीराज चौहान का बेटा था। ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C. Next question, question number 19, Dhundhar राज की स्थापना किसके द्वारा की गई? तो दोस्तों ढूंढाड़ राज की स्थापना की गई थी ऑप्शन नंबर ए दूल्हे राय या दोहला राय के द्वारा ढूंढाड़ राज की स्थापना की गई थी। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। Next question, question number twenty, Chandvardai ने राजपूतों की उत्पत्ति मानी है।
तो दोस्तों चंद बरदाई ने राजपूतों की उत्पत्ति मानी है अग्निकुंड के सिद्धांत से। ठीक है, इसका right answer option number C, Chand Bardai ने अपनी पुस्तक पृथ्वीराज रासो में अग्निकुंड का सिद्धांत दिया था। ये अग्निकुंड का सिद्धांत ये कहता है कि एक ऋषि थे, ऋषि वशिष्ठ। ऋषि वशिष्ठ ने अपने आबू यज्ञ से ये बताया कि यहाँ से चार आबू यज्ञ से चार जातियों की उत्पत्ति हुई थी। वो चार जाति कौन कौन सी है? तो चौहान, चालुक्य, परमार और प्रतिहार। इन चार जातियों की उत्पत्ति कहाँ से हुई है? अग्निकुंड के सिद्धांत से हुई है। इसका right answer option number C. Next question, question number twenty one, Khanwa के युद्ध में कछवा वंश का शासक, कछवा वंश का कौन सा शासक, खानवा युद्ध में कछवा वंश का कौन सा शासक के साथ था? तो दोस्तों कछवा वंश का शासक था यहाँ पे पृथ्वीराज था। ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, इसका राइट आंसर होगा पृथ्वीराज जो है वो खानवा युद्ध में कछवा वंश का शासक था जो कि इनके साथ था। Next question, question number twenty two, Amer का कौन सा शासक अकबर के नवरत्नों में से एक था? तो दोस्तों आमेर का, आमेर का शासक था मानसिंह, जो कि अकबर के नवरत्नों में शामिल था। ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों option number B. Next question, question number twenty three, चौहानों का सर्वाधिक विस्तार किस शासक के काल में हुआ था? तो दोस्तों चौहानों का सर्वाधिक विस्तार हुआ था विग्रहराज चतुर्थ के शासनकाल में, क्योंकि विग्रहराज चतुर्थ का जो शासनकाल था वो चौहानों का एकदम स्वर्ण काल था। Right answer option number D. Next question, question number twenty four, राजकवि सोमदेव किसके दरबार में था? तो दोस्तों राजकवि सोमदेव था विग्रहराज चतुर्थ के दरबार में था। ठीक है, और सोमदेव ने ललित विग्रहराज की रचना की थी। किसकी रचना की थी? ललित विग्रहराज की रचना इसने की थी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, next question, question number twenty five, Khwaja Moinuddin Chishti Bharat में किसके शासनकाल में आया? ठीक है, तो दोस्तों ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती भारत में पृथ्वीराज चौहान तृतीय के शासनकाल में आया। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, इसका राइट आंसर है। Next question, question number twenty six, किस युद्ध के बाद चौहानों का पतन हो गया? तो दोस्तों यहाँ पे तराइन का जो दूसरा युद्ध हुआ था ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में, उस समय मोहम्मद गोरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच में युद्ध हुआ, ये तो आपको पता है, जिसमें पृथ्वीराज चौहान जो है यहाँ पे पराजित हो गया। उसके बाद दिल्ली और अजमेर पर यहाँ पे तुर्कों का पूरा शासन हो गया, पूरा आधिपत्य हो गया। ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, तराइन का दूसरा युद्ध। Next question, question number twenty seven, मुस्लिम इतिहासकारों ने किस भारतीय शासक को राय पिथौरा के नाम से संबोधित किया? तो दोस्तों इसमें ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है, पृथ्वीराज तृतीय को राय पिथौरा के नाम से संबोधित किया था। तो इसका right answer option number C. Next question, question number twenty eight, Kannada Dev सल्तनत के किस शासक के साथ युद्ध में लड़ता हुआ वीरगति को प्राप्त हुआ था?
तो दोस्तों इसका right answer option number A Alauddin Khilji. Alauddin Khilji के साथ कान्हड़ देव जो है वो लड़ता हुआ वीर गति को प्राप्त हुआ था और इस समय कान्हड़ देव और उसके बेटे वीरम देव के नेतृत्व में यहाँ पे साका किया गया था। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों यहाँ पे क्या, option number A Alauddin Khilji. Next question, question number twenty nine, Ranthambore के चौहानों का संस्थापक। तो दोस्तों रणथंभौर के चौहानों का संस्थापक था option number D Govind Raj. Govind Raj ने रणथंभौर के चौहान की स्थापना की थी और गोविंद राज जो है वो पृथ्वीराज का, पृथ्वीराज चौहान का बेटा था यहाँ पे, ठीक है। तो इसका राइट आंसर दोस्तों क्या होगा, option number D Govind Raj. Next question, question number thirty, Alauddin Khilji के आक्रमण के समय व रणथंभौर के पतन के समय यहाँ का शासक कौन था? तो दोस्तों उस टाइम शासक था यहाँ पे राणा हमीर, हमीर था यहाँ पे। तो इसका right answer option number C इसका राइट आंसर हो जाएगा, option number C. Next question, question number thirty one, Mewar साम्राज्य का संस्थापक। तो दोस्तों मेवाड़ साम्राज्य का संस्थापक था option number A Bappa Rawal. Rawal Bappa जो है वो मेवाड़ साम्राज्य का संस्थापक था, ठीक है। और जो रावल बप्पा है ये हारित मुनि के शिष्य थे, ठीक है। इन्होंने पाँच, इन्होंने सात सौ चौंतीस ईस्वी के अंदर चित्तौड़ पर अपना अधिकार कर लिया मान मौर्य को हराकर, ठीक है। और इन्होंने राजधानी बनाया था उस समय, उस समय राजधानी नागदा को अपनी राजधानी बनाया था। तो इसका right answer option number A दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा Rawal Bappa. Next question, question number thirty two, Chittor आक्रमण के समय अलाउद्दीन खिलजी का कौन सा दरबारी कवि उसके साथ था? तो दोस्तों उस समय दरबारी कवि था इसका Amir Khusro, option number C. Amir Khusro ने अपनी पुस्तक खजाइन उल फुतूह में इस आक्रमण को, इस जो ये आक्रमण हुआ था इसका आंखों देखो विवरण उसने लिखा था इस पुस्तक में। तो इसका राइट आंसर दोस्तों क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा Amir Khusro. Next question, question number thirty three, Malik Mohammad Jayasi के अनुसार अलाउद्दीन खिलजी ने चित्तौड़ पर आक्रमण किया। तो दोस्तों इस पुस्तक के अनुसार, पद्मावत पुस्तक के अनुसार अलाउद्दीन खिलजी ने चित्तौड़ पर आक्रमण किया गया था रानी पद्मिनी को लेके, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, रानी पद्मिनी को पाने के लिए, जो कि रावल रतन सिंह की रानी थी, ठीक है। Next question, question number thirty four, Babur ने राजस्थान के किस शासक को पराजित कर गाजी की उपाधि धारण की? तो दोस्तों बाबर ने राजस्थान के संग्राम सिंह को पराजित कर, जिनको सांगा के नाम से जाना जाता है, राणा सांगा, उनको पराजित करके यहाँ पे गाजी की उपाधि धारण की थी। कौन से युद्ध में? खानवा के युद्ध में, जो कि 1527 के अंदर हुआ था। तो इसका right answer option number D. Next question, question number thirty five, सर्वप्रथम मेवाड़ के किस शासक ने अकबर का मुकाबला किया था?
दोस्तों इसका राइट आंसर होगा option number C, Uday Singh ने सर्वप्रथम यहाँ पे अकबर का मुकाबला किया था। तो इसका right answer option number C. Next question, question number thirty six, Haldi Ghati के युद्ध को कर्नल जेम्स टोड ने किस नाम से पुकारा? तो दोस्तों हल्दी घाटी के युद्ध को कर्नल जेम्स टोड ने मेवाड़ की थर्मोपोली के नाम से पुकारा था। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B. Next question, question number thirty seven, Haldi Ghati के युद्ध के पश्चात महाराणा प्रताप ने अपनी राजधानी बनाई। तो दोस्तों हल्दी घाटी के युद्ध महाराणा प्रताप ने राजधानी बनाई, चावंड को अपनी राजधानी बनाई जो कि उदयपुर में है। और जो महाराणा प्रताप की जो मृत्यु हुई थी वो भी चावंड उदयपुर में ही हुई थी। और बांडोली में इसकी आठ खंभों की छतरी है किसके, महाराणा प्रताप की। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D Chavand. Next question, question number thirty eight, Maharana Pratap की मृत्यु कब हुई थी? तो दोस्तों महाराणा प्रताप की मृत्यु हुई थी ऑप्शन नंबर ए 19 जनवरी पंद्रह सौ सत्तानवे को महाराणा प्रताप की यहाँ पे मृत्यु हो चुकी थी। तो ये इसका right answer option number A होगा दोस्तों। Next question, question number thirty nine, किस शासक ने मुगलों के साथ मजबूर होकर संधि को स्वीकार किया? तो दोस्तों इसका right answer option number C Amar Singh. Amar Singh ने मेवाड़ के महाराणा थे अमर सिंह, इन्होंने सोलह सौ सोलह सौ पंद्रह ईस्वी में मुगल बादशाह जहांगीर के साथ संधि कर ली थी। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्टी, किस रानी को रूठी रानी के नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों रूठी रानी के नाम से जाना जाता है उमादे, तो उमादे को जाना जाता है, इसका ऑप्शन नंबर ए। उमादे कौन थी? उमादे जो है वो जैसलमेर के राजा लूणकरण भाटी की बेटी थी उमादे, और ये मालदेव की रानी थी। जो मालदेव राजा हुआ था उसकी कौन थी, इसकी रानी थी। एक भारमली भारमली नामक एक दासी थी, उसके कारण ये जो उमादे है वो मालदेव से नाराज हो गई थी, इसलिए इसको उमादे को रूठी रानी के नाम से जाना जाता है। ठीक है, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। Next question, question number forty one, Maldev की मृत्यु के पश्चात मारवाड़ का शासक बना था। तो दोस्तों मारवाड़ की, मालदेव की मृत्यु के बाद मारवाड़ का शासक बना था, यहाँ पे चंद्रसेन बना था। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और मालदेव ने अपने बड़े बेटे राम उदय सिंह को यहाँ पे राजा नहीं बनाया था और अपने छोटे बेटे चंद्रसेन को यहाँ का शासक बना दिया था। तो इसका right answer option number C. Next question, question number forty two, Bittu Suja ने अपनी पुस्तक राव जैतसी रो छंद में बीकानेर के किस शासक को कलयुग का कर्ण कहा है? तो दोस्तों बिट्टू सुजा ने राव लूणकरण को यहाँ पे कलयुग का कर्ण कहा है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A. Next question, question number forty three, Bikaner के किस शासक ने सर्वप्रथम मुगलों की अधीनता स्वीकार की? दोस्तों यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, कल्याणमल ने सर्वप्रथम मुगलों की अधीनता स्वीकार।